हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई शेनल नीतू क्रियेटिफ कॉर्णर फ्रेंड्स आज जो हम क्रराफ्ट बनाएंगे उसमें इस तरह के खाली डब्बे का यूज करेंगे इसी की हेल्प से हम क्राफ्ट बनाएंगे तो इस तरह का खाले डबा हमारे घर में बड़े ही आसानी से मिल जाता है सबसे पहले मैंने इस डबे को अपने एकॉर्डिंग कट कर लिया है मुझे जितना बड़ा साइज रखना है उतना बड़ा मैंने इसे कट किया है उसके बाद मैं इसके साइड वाले कॉर्णर को भी कट कर लूँगी कट करने के बाद मैंने इसे ग्लूगन की हेल्प से चिपका लिया है आपके पास अगर ग्लूगन नहीं है तो आप फैविकॉल या बोनो फिक्स की हेल्प से इसे चिपका सकते हैं कॉर्णर चिपकाने के बाद इसी डब्बे का जो बचा हुआ पार्ट है उससे एक साइड को बंद कर देंगे अब हम उसी तरह से इस डब्बे को अपने एकॉर्डिंग जितना बड़ा हमें साइज रखना है उतना बड़ा इसे कट कर लेंगे हम इसके कॉर्णर को कट नहीं करेंगे हम बस इसके एक साइड पर ग्लू गन लगा कर इसे चाट पेपर पे या किसी भी कार्ट बोट से इसे चिपका लेंगे उपर वाले साइड पर हम एक इस तरह का कार्डबोड कट करेंगे बीच में उसके होल बनाएंगे और उसे चिपका लेंगे चिपकाने के बाद अगर आपका ग्लू गनिया फैवी कॉल से अच्छी तरह से कार्डबोड नहीं चिपकता है तो आप इसे सेलो टेप की हेल से भी अच्छी तरह से चिपका सकते हैं या इसे फैवी कॉल से चिपकाने के बाद आप अच्छी तरह से इसे सेलो टेप से भी कवर कर सकते हैं फिर हम एक डब्बे में white cement लेंगे और इसमें पानी mix करके पतला घोल तयार करेंगे घोल तयार करने के बाद हम इस घोल को इस डब्बे में डालेंगे और चारो तरब से अच्छी तरह से मिलाते हुए जो extra white cement है उसे इस डब्बे में निकाल देंगे इस process को हम 3-4 बार करेंगे ध्यान दे कि आपने जो white cement का घोल इसमें डाला है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए तब इसके बाद हम फिर से दुबारा इसमें white cement का घोल डालेंगे और जो extra white cement है उसे निकाल लेंगे जब यह अच्छी तरह से सूख जाएगा तो हम किसी भी बर्तन में थोड़ा सा पानी लेंगे और उसमें इसे डाल कर अच्छी तरह से गीला कर लेंगे गीला करने के बाद जो हमारा डब्बा है वो आसानी से इसमें से बाहर निकल जाएगा इसके बाद हम सेंट पेपर लेंगे और इसे अच्छी तरह से रफ करके मिला लेंगे तो देखिए सूखने के बाद ये कुछ इस तरह का दिख रहा है इसके बाद हम थोड़ी सी बॉल पूटी लेंगे और कटर की हेल्प से कुछ डिजाइन कट करेंगे ये कटर मैंने ऑनलाइन परचेश किया था अगर आपके पास है तब ठीक है अगर नहीं है तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप इसे परचेश कर सकते हैं हमने कटर की हेल्प से जो डिजाइन कट किये थे वो अच्छी तरह से सूख गये हैं तो मैं बॉल पूटी के गाढ़िये घोल से इसे चिपका रही हूँ आप बॉल पूटी की जगव फैविकॉल भी ले सकते हैं इसे चिपकाने के बाद हम इसे अच्छी तरह से सूखने के लिए रख देंगे जब ये अच्छी तरह से सूख जाएगा तब हम इसके बाद इसे कलर करेंगे color आप अपने according करें आपको जो भी color पसंदो आप उस color से इसे color करें फ्रिंट्स इस तरह के डब्बे हमारे घर में अक्सर किसी न किसी समान में आते रहते हैं तो हम समान का तो यूज कर लेते हैं पर इन डब्बो को फेक देते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी इस तरह के डब्बे को बाहर नहीं फिकेंगे, उसे अपनी यूज में लाएंगे, इस तरह से इस डब्बे का यूज करकर हम बहुत ही सुन्दर सा पोट बना सकते हैं और इसे एलजे प्लांटर भी यूज कर सकते हैं, तो मार्क को इस वीडियो में कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर पूझे, मैं आपके कॉमेंट का रिपलाई जरूर दूँगी. तो फ्रेंड्स हमारा फर्स्ट क्राफ्ट बनके तैयार हो गया है, ये देखने में बेहत खुबसूरत है, तो चलिए अब हम अपना दूसरा क्राफ्ट भी बना लेते हैं. मैंने इस पे भी सेम वही वाला प्रोसेस यूज किया है, इस पे भी मैंने बॉल पूटी के डोसे जो डिजाइन कट किये हैं, उसे इस पे चिपका रही हूँ, और इसके बाद जबी अच्छी तरह से सूख जाएंगे, तब मैं इस पे कलर करूँगे. अग्ड़ झाला प्रोसे लेएंगे, तो अग्ड़ जाएंगे, एस पे कलर दोटी के देचर जाएंगे, तो दोटी किये हैं, और दोटी किया हैं, जाएंगे, जाएंगे जाएंगे. तो फ्रेंड्स हमारा सिकिंड क्राफ्ट भी बनके तयार हो गया है आपने देखा कि मैंने इसे कितनी आसानी से बनाया है तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी वीडियो अची लगी हो तो एक लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें फिर बहुत जल्द मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो के साथ तक तक के लिए बाबाई